Hello everyone, welcome back to scoring science. तो आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं स्टेम के बारे में। स्टेम जो कि ट्री का बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है और साथ-साथ हम पढ़ेंगे types of stem के बारे में विथ एग्जाम्पल और डिटेल में समझेंगे। हाँ, और आज की वीडियो जो है शायद लेंदी हो सकती है, बट जो आज का हम टॉपिक करने जा रहे हैं ये botany प्लस forestry दोनों के स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी वैल्यूएबल रहेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की video stem. देखिए पहले डेफिनेशन पढ़ लेते हैं। Stem of a plant is the principal axis on which buds and shoots develop in trees, bole, trunk and synonyms. ठीक है, तो देखिए अकॉर्डिंग टू एनॉन, एनॉन एक साइंटिस्ट थे, बॉटनिस्ट थे, तो उनके अकॉर्डिंग उन्होंने जो डेफिनेशन दी है उनके अकॉर्डिंग है कि जो स्टेम है वो क्या है, एक प्रिंसिपल एक्सिस है जिसमें buds and shoots, leaves, branches develop होती है। मतलब देखिए ये सपोज आपका मान के चलो कोई पेड़ है, ठीक है, अब मैं ऐसे ही खाली रफ डायग्राम बना देती हूँ, ठीक है। तो ये तो आपका क्या होगी, ये तो आपके रूट होगी, नीचे बचा अब कौन सा पार्ट, जो ये वर्टिकल वाला पार्ट है, ये वाला पार्ट, तो ये क्या है, स्टेम है। और इसी में क्या होती है, यहीं से ब्रांचेस निकलती हैं, लीव्स इसमें निकलती हैं, ठीक है। तो इसका बहुत बड़ा रोल है। देखिए फिर है, इसको हम लोग कह सकते हैं, कहीं कहीं पे बोला जाता है बोल, ट्रंक या स्टेम, ये सारे क्या हैं, स्टेम के ही पर्यायवाची हैं, ऐसा कहा था एनॉन ने। आई बात समझ में। फिर है bole is the main stem of tree, sometime it refer only to the lower part of the stem up to a point where the branches are given up. ठीक है, तो बोल ट्री है तो यहाँ से अबव the ground level, यहाँ से इसमें, इस पेड़ में ब्रांचेस आना स्टार्ट हुई हैं, लाइक लीव्स आना, ब्रांचेस आना स्टार्ट हुई है। तो समटाइम्स इसके जो लोएस्ट ब्रांचेस होती है उसी को भी बोल कहते हैं और कभी-कभी इस पूरे को भी बोल कहते थे। आई बात समझ में। या फिर तो ये डेफिनेशन आप लिख सकते हो, या फिर डेफिनेशन है इसके लिए the plant axis that bears buds and shoots with leaves and its basal and roots. ठीक है, यानी कि प्लांट का ऐसा एक पार्ट जो क्या है, जिसमें क्या क्या होते हैं, शूट्स होते हैं, जहाँ से शूट्स निकलते हैं, बर्ड्स निकलते हैं और लीव्स निकलती हैं, यानी ब्रांचेस वगैरह ये सारी चीज़ें निकलती हैं। और जो इसका नीचे का बेस का जो एंड होता है वो एंड किस पे होता है, रूट में, यानी कि वहाँ से नीचे की तरफ क्या होता है, रूट होता है। और ये क्या है, अबव द ग्राउंड लेवल, ठीक है। अंडर द ग्राउंड लेवल तो क्या स्टार्ट हो जाएगा, फिर रूट स्टार्ट हो जाएगा। अगर नहीं समझ में आया तो पिक्चर के थ्रू समझते हैं। तो देखिए जो ये वाला पोर्शन है, डंडी से दिख रही है ना आपको, तो ये डंडी क्या है, स्टेम है, और इसी में से क्या निकले हैं, यहाँ से ये बड निकल रहा है छोटा सा, ये हो गया। और ये लीफ है, लीफ का भी स्ट्रक्चर साथ में देख लीजिए। तो लीफ यानी कि ये पत्ती से लेके स्टेम तक के बीच की जो डंडी होती है ना, तो उसको बोलते हैं पेटियोल, ठीक है। और लीफ तो आप समझते समझते हैं। नोट्स देखिए, नोट क्या है यहाँ पे, यानी कि एक गांठ जैसी होती है जहाँ से नया लीफ निकल रही होती है, नई ब्रांच निकल रही होती है, तो उसको बोलते हैं नोट, ठीक है। और बीच वाला portion is known as internode. आई बात समझ में? अच्छा, देखते हैं फिर नीचे। अब देखिए हमने तो समझ लिया स्टेम क्या होता है, अब बात आती है फंक्शन ऑफ स्टेम, मतलब कि स्टेम के क्या काम होते हैं, ठीक है। तो देखिए Stem are to support the leaf to conduct water mineral to the leaves where they can be converted into usable product by photosynthesis and to transport these products from the leaves to other parts of the plants including the roots. सबसे इम्पॉर्टेंट फंक्शन है स्टेम का, वो है लीव्स को सपोर्ट करता है, ठीक है। और दूसरी बात, ये लीव तक का क्या पहुंचाता है, वाटर और मिनरल पहुंचाता है, जो कि जैसे कि हम लोग क्या करते हैं, सपोज that फिर से एक ट्री बना दिया, तो ये आपका ग्राउंड लेवल है, इसके नीचे फिर रूट होंगी, है ना। तो हम लोग क्या करते हैं, कभी भी जब पानी डाल रहे होते हैं या फिर कोई भी खाद डालते हैं तो कहाँ डालते हैं, इसके नीचे डालते हैं, यानी कि बॉटम साइड में डालते हैं, डालते हैं ना। क्यों, क्यों हम ऊपर क्यों नहीं डालते हैं? क्योंकि रूट क्या करता है, वाटर और मिनरल को क्या करता है, एब्सॉर्ब करता है, खींचता है, अवशोषित करता है। देन उसको किसके थ्रू, स्टेम के थ्रू, और जो स्टेम ही है जो यहाँ से वाटर और मिनरल्स को लीफ के तक ले जा रहा है, यानी कि प्लांट के सारे पार्ट्स तक पहुँचा रहा है। तो देखो कितना इंपॉर्टेंट काम है, है ना, ताकि यहाँ से वाटर कहाँ जा पाए, लीफ तक का जा पाए, और लीफ तक का वाटर पहुँचने के बाद क्या करे, लीफ क्या करती हैं, फोटोसिंथेसिस करती हैं। फोटोसिंथेसिस क्या होता है, फूड मेकिंग प्रोसेस, यानी कि इसमें ग्रीन प्लांट क्या करते हैं, अपना फूड बनाते हैं वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड की मदद से। आई बात समझ में? तो देखिए पहली बात तो ये लीफ को सपोर्ट करती है, दूसरी बात क्या करती है, जो वाटर और मिनरल्स होते हैं उनको रूट से प्लांट के डिफरेंट पार्ट्स तक ले जाती है, ट्रांसपोर्ट करती है। आई बात समझ में? और ताकि जिससे लीव्स क्या कर सकें, फोटोसिंथेसिस यानी फूड मेकिंग प्रोसेस कर सकें। और जब लीव्स में खाना बनता है तो खाने को भी क्या करती है, वापस नीचे यानी कि रूट तक का ले के आती है। अभी आपको शायद थोड़ा बहुत कंफ्यूजिंग लग रहा होगा, बट मैंने अभी एक नीचे से पिक्चर्स लगाई हैं तो उसके थ्रू मैं आपको डिटेल में समझाऊंगी। तो देखिए फर्स्ट फंक्शन तो ये है, दूसरा फंक्शन देखते हैं।
The stem conduct water and nutrient mineral from their site of absorption in the roots to the leaves by means of certain vascular tissue in the xylem. तो टू टाइप के वैस्कुलर टिश्यू होते हैं, फर्स्ट तो होता है जाइलम और दूसरा होता है phloem, ठीक है। तो दोनों को मैं आपको समझाती हूँ नीचे दिए हुए पिक्चर से। अच्छा देखिए, एक तो आपको इसमें दिख रहा होगा कि स्काई ब्लू कलर की एक लाइन है, है ना, और एक दूसरी जो है वो है आपकी येलो कलर की। आई बात समझ में? जो स्काई ब्लू वाली है तो उसका जो एरो है वो ऊपर की तरफ है और जो येलो कलर की है उसका एरो कहाँ है, नीचे की तरफ है। तो देखिए पहले स्काई ब्लू वाली लाइन का मतलब समझते हैं, then मैं आपको येलो का समझाऊंगी। सपोज that एक प्लांट है, ठीक है, और ये यहाँ पे इस पोर्शन में इसके क्या है, रूट्स हैं। अब हमने वाटर डाला तो कहाँ डाला, यहाँ डाला, ground upper above the ground डाला, ठीक है, और मिनरल्स डाले, खाद डाला तो भी कहाँ डाला, यहीं डाला। और इसको किसने ऑब्जर्व किया, इसको किया रूट्स ने, जो ये फैली हुई है ना, ये रूट्स ने इसको एब्जॉर्ब किया, ठीक हो गया। अब एब्जॉर्ब तो कर लिया, अब पहुंचाएगा कैसे, तो इसके लिए क्या है, स्टेम है, जो कि ये लाइन दिख रही है ना आपको, ये कहाँ जा रही है, देखो यहाँ पे, यहाँ से यहाँ भी चले गई, मतलब कि पूरे पार्ट्स तक का पहुंचाती है। लीफ के सबसे छोटा पार्ट क्या होता है प्लांट का, लीफ होता है, तो लीफ तक का पहुंचाती है। किस चीज़ को, वाटर एंड मिनरल्स को। मिनरल्स मीन्स खाद वगैरह जो भी होते हैं, न्यूट्रिएंट, तो इसको पहुंचाती है लीफ तक का। अब ठीक है, लीफ तक पानी पहुंच गया, मिनरल पहुंच गया, तो अब क्या करेंगे, पानी की मदद से, वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड की मदद से ये लीफ क्या करेंगी, जब सनलाइट होगी आएगी और इन पे ऑलरेडी क्या होता है, ग्रीन पिगमेंट होता है, ग्रीन कलर होता है ना, ग्रीन कलर किस वजह से होता है, क्लोरोफिल की वजह से होता है। तो ये क्या करती हैं, वाटर तो इन पे मिल गया और कार्बन डाइऑक्साइड हमारे एटमॉस्फेयर में रहता है, तो उससे सनलाइट की प्रेजेंस में फूड मेकिंग करती हैं, यानी कि खाना बनाती हैं, ठीक है। अब देखिए लीव्स ने खाना तो बना लिया, ठीक है, अब ये पहुंचाएंगे कैसे पार्ट तक का, क्योंकि खाना तो सिर्फ यही यही बन रहा है। तो एक और क्या होता है, टिश्यू होता है, एक पाइप समझ लीजिए आप, तो इनके बीच में तो लीफ यहाँ से खाना इसने बना लिया, तो अब इस खाने को ये क्या करेगी, यहाँ से जो लीफ है, यानी कि जो ये येलो वाली लाइन है ना, तो ये येलो वाली जो ट्यूब समझ लो आप इसको, ये क्या करेगी, ऐसे यहाँ से नीचे यानी कि रूट तक पहुँचाएगी और अलग अलग ब्रांचेस तक पहुँचाएंगी, ठीक है, स्टेम तक होते हुए रूट तक पहुँचाएगी। तो क्लियर हो गया होगा ये चीज़ कि वाटर एंड मिनरल्स रूट से प्लांट के पार्ट्स तक पहुंचाता कौन है, जाइलम पहुंचाता है, ठीक है। और जो लीव्स में खाना बनता है तो उस खाने को प्लांट्स के पार्ट तक वापस नीचे तक का या फिर रूट्स तक का कह सकते हो, कौन लाता है, phloem. आई बात समझ में? I hope ये क्लियर हो गया होगा आपको लिए।
तो देखिए वही चीज़ लिखी हुई है, अगर आपको इसमें नोट्स बनाने हैं तो आप पॉज करके लिख सकते हैं। नेक्स्ट फंक्शन पढ़ते हैं। Food and water are also frequently stored in the stem. ठीक है, फूड और वाटर भी क्या होता है, स्टेम में भी स्टोर होता है। Example of food storing stem includes the specialized forms as tubers, rhizomes and woody stem of trees and shrubs. तो ये सब चीज़ें जो होती हैं, जो वाटर है और फूड है, ये होता है uh, कुछ स्टेम्स में, जिसको बोलते हैं, मतलब कि कुछ प्लांट्स में क्या होते हैं, अलग अलग स्पेसीज के अकॉर्डिंग राइजोम्स होते हैं, ट्यूबर्स होते हैं और वुडी स्टेम्स होते हैं। तो rhizome और ट्यूबर्स क्या होते हैं ये भी मैं आपको बताऊंगी नीचे वीडियो में। तो देखिए नेक्स्ट फंक्शन है, Water storage is developed to high degree in the stems of cactus and all green stems are capable of photosynthesis. तो देखिए अब आपको पता है कैक्टस, कैक्टस कहाँ होता है, डेजर्ट एरिया में होता है, रेगिस्तान में होता है। ठीक है, अब रेगिस्तान में होती है पानी की कमी। ठीक है, तो वहाँ पे क्या होता है, जो कैक्टस होता है, कैक्टस आप समझ, आपने देखा भी होगा, क्या कहते हैं फ़ोटोज़ वगैरह में ऐसे देखा होगा, पढ़ा भी होगा, क्या होती है उसको हिंदी में बोलते हैं नागफनी। तो उसमें क्या होती है, लीव्स नहीं होती हैं, उसमें क्या होती है, स्टेम होता है उसका, और जो उसकी लीव्स होती है ना वो किस में चेंज हो जाती है, कांटों में चेंज हो जाती है, ऐसे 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 कांटे बने होते हैं उसमें। ठीक है, बट जो उसका ये स्टेम है ना, ये चीज़ है, ये होती है ग्रीन। तो इसी में क्या होता है, ये स्टेम में ही क्या होता है, वाटर स्टोर होता है, और यही क्या करते हैं, फोटोसिंथेसिस करते हैं। आई बात समझ में? देखिए नेक्स्ट है, Stems bear flowers and fruit in a position that facilitates the process of pollination, fertilization and dispersion of seeds. तो देखिए स्टेम्स में ही क्या होती हैं, फ्लावर्स लगते हैं, मतलब कि लीव्स हो गया, फ्लावर्स लगते हैं, और फ्लावर देन चेंज किस में होते हैं, फ्रूट्स में चेंज होते हैं, और पॉलिनेशन की प्रोसेस होती है, फर्टिलाइजेशन की process and dispersion of seeds. Pollination function तो हमने पढ़ लिया, क्या काम है स्टेम का। तो अब देखते हैं types of stem, कि स्टेम कितने टाइप के होते हैं। देखिए based on their location with respect to the ground there are three types of stem. अच्छा, तो थ्री बेसिक टाइप के होते हैं। First one is underground stem, aerial stem and subaerial stem. तो फर्स्ट वाले को तो आप ऑलरेडी समझ ही गए होंगे, underground stem को। तो चलिए स्टार्ट करते हैं underground stem से ही। देखिए stems remain at the ground level and produce aerial shoots that rise above the soil. मतलब कि ऐसे प्लांट्स भी होते हैं जिनका स्टेम क्या होता है, अंडरग्राउंड होता है, लाइक यहाँ होता है, मिट्टी के अंदर होता है, और ये क्या करते हैं, इनके शूट्स निकलते हैं, छोटे छोटे ऐसे शूट्स निकलते हैं जो कि हवा में एरियल रहते हैं। कहाँ पे, सॉइल के ऊपर, मिट्टी के ऊपर। ठीक है, These stems are also capable of vegetative propagation. तो वेजिटेटिव प्रोपोगेशन में भी ये स्टेम्स क्या होते हैं, यूज़ होते हैं। वेजिटेटिव प्रोपोगेशन या फिर एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो कहते हैं ना, यानी कि प्लांट के जो पार्ट्स होते हैं वेजिटेटिव पार्ट्स, उनसे नए प्लांट्स को लगाना वेजिटेटिव प्रोपोगेशन कहते हैं। मतलब जैसे देखिए आपका रोज़ है तो रोज़ को क्या करते हैं हम, रोज़ की एक कटिंग लगा देते हैं, है ना। ये तो नहीं करते ना कि ये जो रूट्स है उसको नीचे से ही उखाड़ लिया और वहाँ जाकर लगा, ऐसा नहीं करते हैं। क्या करते हैं, रोड कट कर लिया उसकी एक, ठीक है, ब्रांच को, तो उसको कहाँ लगा दिया, जहाँ आपको लगाना है वहाँ लगा दिया, ठीक है। और फिर कुछ कुछ ऐसे होते हैं कि जिसकी रूट्स ही लगती है तो हम उनकी छो-, जब छोटे प्लांट होते हैं तो हमको विद रूट उनको लगा देते हैं, यानी कि वेजिटेटिव पार्ट से ही नए प्लांट लगाते हैं, तो उसी को बोलते हैं वेजिटेटिव प्रोपोगेशन। ये भी मैं आपको डिटेल में बताऊंगी नेक्स्ट वीडियो में। अच्छा, तो फिलहाल देखिए underground stem में भी कुछ, अ, उसके types हैं, वो भी देख लेते हैं। तो फर्स्ट है आपका rhizome. It is a thick underground stem that has distinct, uh, nodes and internodes and scaly leaves. अच्छा, तो rhizome के पास क्या होती है, नोड्स और इंटरनोड्स होती हैं। अभी ऊपर ऊपर हमने पढ़ा हुआ था rhizome के बारे में, ठीक है। तो rhizome जिंजर में होता है, यानी कि अदरक में होता है। हम सभी ने एक इसका एग्जाम्पल देखा हुआ है, पर फिलहाल हम नोड्स पढ़ लेते हैं। नोड्स क्या होती है, लेटरल बर्ड होती है, leaves grow out of the stem at interval called nodes. मतलब कि कोई भी चीज़ है, एक छोटा सा यहाँ पे ऐसा बर्ड निकलता है ना किसी भी चीज़ में, तो उस बर्ड से ही क्या होती है, धीरे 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 लीव्स आना स्टार्ट होती है, धीरे धीरे स्टेम बड़ा होता है, तो वहीं से फिर क्या होता है, पेड़ लग जा बन जाता है, है ना। तो उसको बोलते हैं नोड्स, यानी कि एक गांठ जैसी जो होती है, ठीक है। इंटरनोड्स क्या होता है, यानी कि स्टेम और नोड्स के बीच में जो जो जगह होती है, जो इंटरवल होता है, उसको बोलते हैं इंटरनोड्स। आई बात समझ में? तो देखिए ये है आपका क्या, जिंजर, ठीक है। तो जिंजर में जो ये वाला पोर्शन है ना, यहाँ पे जो गांठ दिख रही है ना आपको, ये है आपका इंटरनोड, ठीक है। और जो यहाँ पे इधर वाला पोर्शन है इसको बोलते हैं नोड, ठीक है। और जो ये ऊपर वाला यहाँ पे नुकीला वाला पोर्शन है इसको बोलते हैं बड, ठीक है। और यहीं से इस बड से ही क्या होगी, स्टेम्स आएंगे, यानी लीव्स आएगी। नहीं समझ में आया? फिर देख लेते हैं। देखो अभी यहाँ पे अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो ये वाला जो पोर्शन है ना आपको ये दिख रहा है, यहाँ से आपकी लीफ और स्टेम आना स्टार्ट हो रहा है ना, तो इस पोर्शन को आप बोलते हैं बर्ड्स, ठीक है। बर्ड ही ग्रो करके बाद में पेड़ बन जाता है, स्टेम बन जाता है। और ये इस पोर्शन को क्या बोलते हैं, इस पोर्शन को बोलते हैं नोड, और नोड्स से लेके यहाँ तक के पोर्शन को बोलते हैं क्या, इंटरनोड्स। आए बात समझ में? और rhizome किसका एग्जाम्पल है, rhizome का एग्जाम्पल है जिंजर। आप जिंजर मान के चलो, आप हल्दी मान के चलो, टर्मरिक।
तो देखिए एक तो ये होता है अंडरग्राउंड में और दूसरा है tuber. Tuber is a horizontal underground stem that becomes enlarged in growing tips due to the accumulation of stored food, commonly starch. ठीक है, तो जो tuber टाइप के अंडरग्राउंड स्टेम होते हैं ये क्या होते हैं, हॉरिजेंटली अंडरग्राउंड होते हैं, मतलब कि हॉरिजेंटली होते हैं। हॉरिजेंटली मतलब लाइक दिस, यहाँ से यहाँ से नॉर्थ टू साउथ की तरफ, ठीक है। और जो वर्टिकली होते हैं, वर्टिकली कैसे बोला जाता है, अप टू डाउन, यानी down to up, up to down, जो भी आप चाहें, ठीक है। तो tuber भी इसी टाइप का है और इस ये भी क्या करता है, फूड को स्टोर करता है, जैसे स्टार्च वगैरह इन सब में पाया जाता है। तो इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल है tuber का पटैटो। तो पटैटो भी क्या है, स्टेम के अंदर आता है, कभी भी रूट के अंदर नहीं आता है। कभी अब ऐसा बोलते हैं ना, पूछा जाता है वन वर्ड क्वेश्चन में कि पोटैटो का हम लोग क्या लेते हैं, तो पोटैटो का भी हम क्या लेते हैं, स्टेम लेते हैं, अंडरग्राउंड स्टेम लेते हैं, ठीक है। तो देखिए, ये देखिए, अक्सर आपने देखा होगा ना, जब हम आलू की खेती कर रहे होते हैं तो आलू की खेती में ऐसे आईज होते हैं ना, आँख जैसे होते हैं, तो हम इस तरीके से काटते हैं आलू को कि हर एक पीस में एक बर्ड, एक आँख हो, होता है ना ऐसा। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो ये बर्ड है ना, तो यहीं से क्या निकलता है, जो आँख है यहीं से क्या होती है, बर्ड निकलती है, और यहीं से क्या होता है, स्टेम ग्रो होता है, लीव्स यहीं से निकलती हैं, ठीक है। अदरवाइज क्या होगा, अगर आपने ऐसा पोर्शन, ये वाला खाली पोर्शन काट दिया तो क्या होगा, क्या उसमें आलू लगेंगे? नहीं, बिल्कुल भी नहीं, ठीक है। तो ये होते हैं आपको tuber, जो ये दिख रहे हैं ना आपको, यहीं से तो होता है। तो चीज़ ये भी होगी क्लियर। अब एक और चीज़ होती है बल्ब। अब बल्ब में देखिए क्या होता है। It is a short underground stem with a fleshy base with leafy scale, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, इसका जो underground stem होता है ना वो काफ़ी छोटा होता है, और जो इसका बेस होता है वो भी क्या होता है, लीफी स्केल, स्केल टाइप के लीफ होते हैं इसमें। ये देखो ऐसे इस टाइप के लीफ होते हैं। और इसका अच्छा खासा एग्जाम्पल जो है वो है अनियन, या फिर आप ले लो लहसुन। आई बात समझ में? चलो ये तो हमने पढ़ लिया। अब बारी आती है aerial stem की। underground stem पढ़ चुके हैं, आप aerial stem की बात करते हैं। तो एरियल का आप सीधे सीधे समझ लो कि एरियल, एयर, एरियल जो बना हुआ है वो एयर से बना है। एयर मतलब हवा, यानी कि ऐसा प्लांट का ऐसा पार्ट जो क्या होता है, अबव द ग्राउंड होता है, ग्राउंड से ऊपर होता है और हवा में होता है, ऐसा कुछ मान लीजिए, ठीक है। तो देखिए these stems are found above the ground and perform varied function, ठीक है। जैसे कि उसमें है थॉर्न्स एंड टेंड्रल्स। तो टेंड्रल्स और थॉर्न्स क्या होते हैं ये भी मैं आपको बता देती हूँ। तो देखिए कभी कभी आपने देखा होगा कुछ प्लांट्स में क्या होते हैं, इस टाइप के ये निकले होते हैं ना, ये टाइप की सूंड जैसी निकली होती है, तो उनको बोलते हैं थॉर्न, ठीक है। और जो टेंड्रल्स होते हैं, तो टेंड्रल्स ये होते हैं, ये वाली पोर्शन जो आपको ऐसे दिख रही है ना, इलास्टिक टाइप की ऐसे कुछ ना, तो ये बेल टाइप की, इसको बोलते हैं टेंड्रिस।
नॉर्मली ये आपको दिखते हैं लेग्यूमिनेसी फैमिली के प्लांट्स में, ठीक है। तो ये तो है एरियल। अब पढ़ते हैं सब एरियल। देखिए, These stems run parallel to the ground and give off roots at certain intervals or nodes, ठीक है। तो इस टाइप के सब एरियल में क्या होता है कि जो प्लांट होते हैं वो अबव द ग्राउंड होते हैं, बट क्या करते हैं ये किसी और पेड़ का इनको क्या चाहिए होती है, एक सपोर्ट की ज़रूरत होती है, या फिर आप कह सकते हो कि ये आ, मतलब कि अगर सपोर्ट नहीं मिला तो ये कैसे ग्रो करेंगे, तो वो मतलब कि ग्राउंड के ऊपर ही ग्रो करेंगे। यानी कि सपोज आपका ये खेत है और यहाँ पे आपने लगा दिया क्या, आ, आपने लगा दिया पंपकिन, कद्दू लगा दिया, कद्दू लगाया तो ये कैसे फैलेगा, इधर की तरफ फैल जाएगा। यानी कि अगर इसको यहाँ पे आपने वो नहीं दिया, कोई सहारा नहीं दिया, तो ये कैसे फैलेगा, पूरे खेत में ऐसे फैलेगा, ठीक है, क्रीप कर, कर जाएगा, ठीक है। तो इन्हीं को बोलते हैं सब aerial stem. तो ये जैसे कि इसमें आते हैं रनर, सकर। पढ़ते हैं कैरेक्टरिस्टिक ऑफ द stem. तो स्टेम के क्या क्या कैरेक्टर्स हैं वो देखते हैं। तो देखो, एक तो फर्स्ट है टेपर। टेपर में क्या लिखा हुआ है, the decrease in diameter of the stem of a tree from the base upward is called taper. यानी कि टेपर मतलब आप समझ सकते हो, यानी कि स्टेम ये है, स्टेम से जो ऊपर की तरफ जो ट्री जाना है यहाँ से लेके वो क्या होता है, थोड़ा बहुत ऐसे करके नैरो होता जाता है, लाइक दिस, ये नैरो, ठीक है। यानी कि बेस में क्या होते हैं, बेस में डायमीटर ज़्यादा होता है और धीरे धीरे जैसे प्लांट ग्रो करता है तो डायमीटर उसका क्या होने लगता है, कम होने लगता है, कोन शेप का लास्ट में बन जाता है। जैसे कि मेनली इसके अंदर आते हैं कोनीफेरस, जैसे पाइन हो गया और देवदार हो गया, टीक हो गया, ये सारी चीज़ें, ठीक है। Tree stems are thicker at the base and thinner at the top. बहुत पतले होते हैं, कहाँ, टॉप में बहुत कम होते हैं और पतले पतले टाइप के हो जाते हैं, और बेस में यानी कि नीचे क्या होते हैं, मोटे होते हैं। Sorry, this is necessary to transmit the wind pressure from crown and stems to the root system and to have sufficiently stable form. अच्छा, जैसे कि इसका यूकलिप्टस है, देवदार, फर, ये सारे इसके एग्जाम्पल हैं टैपर के। ओके, अब पढ़ते हैं फॉकिंग। देखिए इसमें क्या लिखा है, is a situation where a stem has more than one ladder. It is an under, undesirable character from the point of view of timber production. Forking is conifers has been observed in areas where snow damage is more. तो देखो फॉकिंग हो जाती है ना, मतलब कि अनडिजायरेबल जब क्या होता है, बहुत सारी जैसे कि लाइक ये स्टेम है आपकी, ये निकल गई, ब्रांचेस निकल गई, ठीक है, तो ऐसे ऐसे क्या होती है, मोर ब्रांचेस निकलने लगती हैं, मोर अनडिजायरेबल कैरेक्टर जो हमें नहीं होते, नहीं चाहिए होते हैं, तो उस टाइप के कैरेक्टर्स दिखने लगते हैं टिम्बर प्रोडक्शन में। टिम्बर मतलब कि लकड़ी के प्रोडक्शन में। और ये मेनली कहाँ पाया जाता है, जहाँ पे स्नो फॉल होता है, बर्फ़ गिरती है, तो बर्फ़ की वजह से ये क्या हो जाता है, डैमेज हो जाता है। तो इस टाइप की चीज़ें यहाँ वहाँ पे दिखती हैं, अनडिजायरेबल करेक्टर दिखते हैं, जो कि टिम्बर प्रोडक्शन के लिए क्या है, सही नहीं है, उससे अच्छा खासा टिम्बर हमें नहीं मिल सकता है। आई बात समझ में? फिर है क्लीन बोल। बोल तो मैंने आपको कितनी बार बता दिया है, अपने प्रीवियस लेक्चर्स में भी बताया है। तो देखिए the part of a bole और stem which is free from branches is called clean bole, यानी कि ऐसी टहनी, ऐसा स्टेम या ऐसा बोल जिसमें क्या है, ब्रांचेस है ही नहीं। लाइक like, बोल तो मैंने आपको बताया सबसे लोवेस्ट जो ब्रांच होती है उसको हम कह देते हैं बोल। अब इसमें भी क्या है, ये जो लोवेस्ट ब्रांच है इसमें ये स्टेम है, यहाँ से क्या हो रहा है, कोई ब्रांचेस नहीं निकल रही है, तो इसको बोल देंगे हम सीधे सीधे clean bole. I the length of clean bole is important for quality timber production. तो देखो क्लीन बोल की जो लेंथ है, लंबाई है, वो क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है क्वालिटी टिम्बर के लिए। अच्छा मतलब क्या होगा, अगर बोल उसका क्या होगा, काफ़ी मोटा होगा और प्योर होगा, तो उससे क्या होगा, हमको अच्छी खासी लकड़ी मिल सकती है, है ना। और देखिए अगर हमें क्या चाहिए होता है, ये अच्छा खासा टिम्बर चाहिए। अब ऐसा कब होगा, क्लीन बोल कब मिलेगा, जब हम टाइम टाइम पे प्रूनिंग करेंगे। प्रूनिंग मतलब छटाई होता है ना, छटाई, तो यानी कि पेड़ को एक शेप देते हुए काटेंगे धीरे धीरे ताकि वो आगे को ग्रो कर सके, है ना। तो उस चीज़ से क्या होता है, हमको अच्छा खासा क्वालिटी टिम्बर भी मिलता है। देखिए pruning in some species like populus help to obtain longer clear clear bole and larger timber volume. तो अच्छा खासा हमें उससे वॉल्यूम मिल जाएगा अगर हम उसको टाइम टाइम में हम क्या करते रहें, उसकी छटाई करते रहें, यानी कि धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा सा काटते रहें। तो जिस बार आप काटोगे तो उससे अगले टाइम पे आपको मिलेगा, क्या मिलेगा, थोड़ा सा अच्छा टिम्बर मिलेगा। आई समझ में बात। अब देखिए अब है बटरेसिंग। बट अच्छा बटरेस क्या होता है, ये क्या है, आउटग्रोथ है जो कि कहाँ से, बेस से, ट्री के बेस से, बेस पोर्शन में होती है। और ये क्या करती है, ट्री को कभी जब सपोर्ट की ज़रूरत होती है तो वो सपोर्ट प्रोवाइड कर देती है। आई बात समझ में। फिर है फ्लोटिंग। देखिए इसमें है when a stem shows irregular involution and swellings it is called fluted stem. कभी कभी दिखता है ना आपको स्टेम जो है वहाँ से यानी कि कुछ चौड़ा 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 है, है ना, उसकी विड्थ ज़्यादा है, तो उसी को बोलते हैं fluting. Fluting is associated with buttress formation. और ये कब होता है, जब बटरेस यानी कि बटरेसिंग की प्रोसेस होती है। It also develop below the base of large branches. और ये कहाँ पे होता है, मेनली दिखता कहाँ पे, जो बड़ी बड़ी ब्रांचेस हैं उनके नीचे से ये ऐसा दिखता है। और ये कॉमनली अगर आपको देखना है तो ये दिख जाएगा आपको टेक्टोना ग्रैंडिस के पेड़ पे। टेक्टोना ग्रैंडिस मतलब टीक के पेड़ पे। तो आई होप आज की वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी और आपको समझ में भी आई होगी। अगर आपको पसंद आई वीडियो तो प्लीज़ दो सेकंड का टाइम लिख के सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और हाँ साथ साथ में आप बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि मेरी आने वाली वीडियोस के बारे में आपको अपडेट मिलता रहेगा। अगर आप मेरी पूरी वीडियो देख रही हैं तो प्लीज़ एक कमेंट ज़रूर छोड़िएगा।